ओके सो नेक्स वीडियो में हम अभी देखते हैं कि गूर्स और सर्विसिस का हमने डेफिनिशन तो देख लिए मिलब फुल फॉर्म देख लिए थी मीनिंग भी देखा था कि क्यों आया है हमारे इंडिया में जितना भी हम पढ़ते रहेंगे उसमें वैसे मैं आपको नोटिंग का टाइम दूँगा बट इन बिट्वीन अगर कहीं ऐसा होता है कि वीडियो आगे हो जाती तो आपके लिए बैंफीट है वहां पर पास करें और वीडियो यह जितना भी है यह नोट करेंगी मैं यह आपक पीडियाफ प्रिंटेबल फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं दूँगा यह नहीं दूँगा पीडियाफ आपके पास एवेलेबल होगी बट उसका प्रिंट नहीं लेता होगी I want कि आप यह सब को अपने हाथ से बाइ हैंड अपनी नोट बुक में लेको जब तक यह as a print as it is इसको आप प्रिंट ले लेंगे न तो वो आपके पास एक ऐसे ही रह जाएगा वो किसी बेनिफिट का नहीं होगा मैं आपको एक पूरी बुक दूँगा जो मतलब ICI की तरफ से है वो बुक आपको बहुत हल परेगी उसका प्रिंट ले सकते है उस पे कोई प्रावलम में बट जितना मैं आपको स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ आप अपनी एक नोट बुक बनाए उस पे प्रॉपर इसको नो को आपको मिल जाएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको कोई वीडियो ग्लासी डाउलोड कर सकते हैं सच कोई प्रॉपलम नहीं है वहाँ पर सो बफरिंग विगर का इशू आपको नहीं आने वाला है उसकी अरह हुआ है जो आप रिजोलुशन विगर में अपनी साफ एक होता है हमारा direct tax एक हमारा होता है indirect tax और indirect tax क्या होता है majorly फोड़ा सा आपने पढ़ा होगा maybe 11th-12th में ग्रेज़ूशन में जरूर इसका आपने देखा होगा Direct tax का मतलब होता है जब government directly उस person से वो tax collect कर रही है जो उसको use कर रहा है पैसे को मतलब जो की वो earning है जिससे collect करना है उसी से वो collect कर रही है मतलब person pays tax from on pocket person जो tax pay कर रहा है ना अपनी जेब से pay कर रहा है So like income tax यहाप immediately कोई सी बात आती है income tax आप आपके parents आपके donation में जो भी है वो income tax pay करते होंगे hopefully करते होंगे So income tax जब pay करते हैं So वहाँ पर क्या होता है आपने earn कर रहा है आपकी अपनी salary आई है आपने कमाया है So उसके उपर tax बढ़ना पड़ेगा आपको fill submit करना पड़ेगा इसके पास government के So वो tax किसकी जब से गया आपकी अपनी जब से गया देना किसका था आपकी को देना था और दिया किसने आपकी ने उसको tax को pay कर रहा है ठीके So clear है मतलब यहाँ पर क्या है जो percent earn कर रहा है वो ही उसको क्या करेगा pay करेगा So यहाँ पर example में मेरे पास क्या आजाता है income tax आता है second tax second tax होता है मेरा indirect tax indirect tax मतलब नाम से बना चला है indirect तरीके से में उससे ले रहा हूँ मतलब tax को में पर कर रहा हूँ but from मेरी जेप से नहीं जा रहा है सरी ऐसा कैसे होता है मतलब मैं बात करता हूँ मैं बात करता हूँ मैं एक company हूँ company कोई भी company ले ले लेते अपने आपको domino's लेते ठीक है थोड़ा सा बीज़ी पर मन भी करता रहेगा खाने का So domino's की बात करते है हम domino's है So मैंने भी क्या कर रहा है आप जब मार्क domino's में जाते है वहाँ पर क्या करते है purchase करते है purchase करने पर bill पर आपको tax मिलता है For example आपने पीज़ा purchase करा 100 rupees का उसके उपर उसपर tax लग गया For example मैं कह रहूँ 18 rupees पर ठीक हर प्रोड़क्ट पर लग लग लेट है So 18 rupees का उसपर tax लग गया वो जो tax आप से collect करा है वो government को pay करेगा क्योंकि tax किसका होता है government का होता है tax उस person का तो नहीं है domino's की तो income नहीं है उसकी domino's की income कितनी है सिर 100 rupees So 18 rupees जो आप से लिए वो आप से लेकर domino's किसको दे देगा government को So government को कौन दे रहा है tax domino's जे रहा है क्या उसकी pocket से यह नहीं pocket से तो आपकी यह है आपका नुफसान हुआ है आप से लिया और government को दिया So यहाँ पर क्या हो रहा है indirectly government आप से tax ले रहा So वो जो tax जा रहा है मेरी pocket से ना जा कि वो मैं किसी और सरी cover कर रहा हूँ So यह कैसा होगे indirect tax So person collect tax from customer Customer से collect करते हो Government को pay करते हो जैसे की आज के टाइम पर GST पहले Wared Service Access और CST होता था हमार Tear हुआ है आगे देखो बीज मेने कुछ इससे के content आएगा यह file में आपको दूँआ So आप आप इसको क्या करना Note down कर लेना इससा कुछ लगता है तो जहाँ भी जितना important है वो सारे मैं फड़ार हूँ यही चीज उसमें Reputative है इसको आप Note down कर दीजी तीक है मैं आपको time जटो Note down कर दीजी चलिए आगे गड़ते Tax के replacement देखते मैं आपको कहा ना पहले बहुत सारे tax होते थे आज tax change हो गए अभी major नी मेरा GST रह गए पर GST के अलावा भी आज के time में भी मेरे पास काफी सारे other taxes भी रहते है तो पहले कौन से taxes से जो की GST के आने के करन अब खतम हो गए सो उसमें mainly कौन सा है wet wet क्या होता था wetness बूर्स पे लगता था समान पे लगता था जब मैं sale करता था purchase करता था wet लगता था जब मैं एक ही state के अंदर purchase करता था like मैं महराष्टा में हूँ मैंने कहा से purchase कर लिए महराष्टा का महराष्टा में purchase कर रहा है, so जैसे भी मैं बात करता हूँ अपने इस state की बात करता हूँ उत्राकंट, so उत्राकंट के अंदर दो cities है, एक देरादून, एक खरीदवार मैंने हरिदवार कस से समान करीद लिया देरादून में, देरादून से हरिदवार में परचेस कैसे चल रही है, same state के अंदर चल रही है जब same state के अंदर आपकी purchase sale चल रही है, तो वहाँ पर वैट लगता था CST कब चार्ज हो जाता है, CST चार्ज होता था आपका जब आपना एक state से दूसरे state के बीच में कर लेते, जैसे उत्राकंट से महराष्टरा के बीच में कोई समान sale पर चीज होई है, तो मैं seller हूं कहा का उत्राकंट का, आप customer है मेरे आपने मुझे कोई समान लिया, आप कहा के customer है महराष्टरा के, तो क्या लगता था इस टाइम पर CST लगता था, फिर एक होता था हमारा service tax, service tax लगता था हमारा service अभी कि service पर भी, गुर्स पर भी, गुर्स पर भी जिस्टी लगता था पहले दोनों पार दोनों पर देखना पड़ता था, क्यों वहículos है या service से गॡॉटस ये तो अछ्धाँ इसके साब सर्भी से लगां जाता तो एक्साइज लगता था जैसे ही मैं गॡूर्स को मैनुफएक्टर करता और समान बनाया उस पर सर्भूर्स पे करतुर सो तो मतलब इमुवल जैसे कि आपकी movie ticket गर पर पहले क्या लगताथा है entertainment अभी क्या लगता है वाप पर भी GST tax लगता है आपका अम कौनपोन से tax रहागे जो आज भी सेम है पर एक custom custom होता है import export पर so us time पर na custom duty देने पढ़ती है में चलिए आपको import पर सो वह हो custom आज भी लगती है उसके अलावा income tax अभी पढ़ा ना income tax तो income tax है यह वो तो direct tax उसका इससे कोई निजेशन है सच नहीं है TDS, payroll, PF, ESI यह सब भी मेरे आज भी लगते हैं तो यह सारे taxes आज भी apply given है और वो pure GST तो definitely आज की time पे हैगी ओके, इसको भी आप क्या करें, note कर दीजिए earlier indirect tax before GST GST से पहने indirect tax का मेरा क्या system था देखो, starting से नहीं जैसे भी मैंने आपको वैक्त और CST का बता है, आज भी और पहने पर मुझे ना यह चीज़ देखने होती थी कि मैं sale, मैंने एक तरह से general word बता रहूँ detail में जाएंगे, तो छोड़ा concept change हो जाता है अगर मैं roughly एक बात करता हूँ, तो मैं यह देखता हूँ seller और buyer, दोनों कहा के हैं वो same state के हैं, यह different state के हैं मैं बात करता हूँ, उत्राखंड में like मैंने उत्राखंड में, दोनों cities आपको बताईगी हरिदवार एक दो हरद हो, यह तो फूरे chapter में आपको यादी हो जाएगा आपको मन करने लगेगा, sir आपसे मिलने हरिदवार आते हैं पिलकुल, मैं तो चाहता हूँ मिलने आओ, मिलेंगे ना आभी यहाँ पर पड़ रहे हैं, मैं आपको ऐसे जानता नहीं हूँ, देखा नहीं है बट जब भी आपको अरिदवार हो तो मुझसे जरूर मिलना ठीक है, city आपको अरिदवार अच्छी है, पता ही है तो गंगा है, महाँ पे हरकी पौरी पहुत सारी लोकिशन्स है, तो मुझसे एक बार जरूर मिलना अभी बात करता हूँ, indirect tax की So, indirect tax में मैंने क्या बताया indirect tax में पहले वैट और CST आता था majorney So, वैट और CST में क्या हो जाता था कि अगर मैं same state के अंदर sale purchase कर रहा हूँ, तो वैट लगता था इक state से दूसरे state के बीच में कर रहा हूँ, तो क्या लगता था? CST लगता था बात clear हूँ? So, और service पी क्या लगता था? Service tax अभी मैं क्या जखता हूँ कि पहले मुझे क्या करना पड़ता था पहले यह देखना पड़ता था कि वह goods है यह service है क्यों? Goods होगी तो मुझे क्या लगाना होगा एक तो मुझे वैट लगाना होगा या फिर CST लगाना होगा अगर service होगी तो क्या लगा हूँगा महाँ पर service tax लगा हूँगा exercise में मैंने एक tax बताया न आपको exercise किस पर लगता है? Goods की manufacturing पे तो उसके उपर क्या लग जाता था एक exercise duty लग जाती थी वह exercise duty लग जाती थी आपकी सो अब तो यह system नहीं है तो इसके बारे मैं आपको थोड़ी जानकारी होने चाहिए क्योंकि अभी दो देखो exist नहीं करता है तो इतने जादा pain लेने की ज़ूरत नहीं है थोड़ा पता होना चाहिए पहने क्या होता था कि अगर यह देखते ते गुट्स बनाने के बाद कि भाई मैं डेलर हूँ यह manufacturer हूँ डेलर हूँ यह manufacturer है फिर देखता था within state है या outside state है within state है तो मैं क्या लगाँगा wet outside state है तो क्या लगाँगा CST, same state के अंदर sale purchase कर रहा हूँ तो क्या लगाँगा wet एक state से दूसरे state पर sale purchase कर रहा हूँ तो क्या लगाँगा महाँपे मैं CST चार्ज करूँगा अगर मैं manufacturing मैं mobile बनाने का काम है मेरा wet और CST तो लगे लगे लगेगा उसके लाबा मुझे टेक्स हो देना पड़ जाएगा कौन सा टेक्स X size सो मुझे size भी पे करना पड़ेगा service provider service provider को तो tension free उसको क्या charge करना था service tax charge करना था उसे कोई tension नहीं है कि within या outside उसे तो क्या charge करना है service tax charge करना है यहाँ पर manufacturer वाला यह dealer वाला concept आता ही नहीं है service तो यह मैं आपको पढ़ा रहो तो अभी इसमें क्या manufacture और क्या डी नहीं एक ही चीज होती है नहीं है सो इस case में यहाँ पी कैसा हो जाएगा service tax आ जाएगा आपका दर आई यह बात को जिकत हो नहीं indirect tax अब कैसा हो गया यह तो भई जो हमने पढ़ा यह बाबा आदम की जमाने का पढ़ा मला हिस्ट्री वड़ी हमने राजा महराजा कैसे करते तो राजा महराजा ने इसे 2017 से पहले की बात है यह सो ऐसा भी मैं चले जाता है just for a joke अभी आज के टाइम पर कैसा चलता है उस शीश को देखते हैं आज के टाइम पर नो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता है मैं goods बना रहा हूँ यह मैं service बना रहा हूँ हर चीज में मुझे सेम इसके अलावा मुझे कोई मतलब भी नहीं है एक चीज पहले मैं जिसतर से हाइलाट कर रहा हूँ उतना देखना हूँ indirect tax अगर मैं within state कर रहा हूँ same state में cgst sgst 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 कोई फरक नहीं पढ़ा रहा हूँ मुझे outside state कर रहा हूँ तो कैसा कर रहा हूँ IGST IGST मुझे फरक ही नहीं पढ़ रहा है यह goods है यह service है dealer है manufacturer है यह service provider है मुझे कोई फरक नहीं पढ़ा हूँ अब बालाती है सर यह कहने लिए अभी तो आपने gst gst बोलाता है cgst sgst igst यह क्या क्या आगे हाँ यह आगे अभी के लिए इतना मान के चलो जब एक ही state के अंदर save purchase करते हो न तो उस टाइम पर आप क्या लगाते हो cgst और sgst जोनों एक साथ मिला के charge करते हो और जिए एक state से दूसरे state को एक करते हो जैसे उत्राकंट से महराष्ट्रा होगे यह उत्राकंट से Delhi होगे यह उत्राकंट से UP होगे यह महराष्ट्रा से West Bandal होगे इस तरह से कहीं पर भी मतलब दो states के बीच में हो रहा है तो मतलब क्या होता है इनको कैसे कैसे charge करते हैं क्या चीजी है वो सब हम नेक्स वीडियो में देखते हैं ठीक है बाई बाई इसको पूरा के पूरा अब क्या करो no down कर लो